हे गाईस क्या आप जानते हैं दुनिया का एक ऐसा जीब जो भूग लगने पर अपने ही शेदिल को खारे लगता है दुनिया का एक ऐसा देश है वहाँ कोई भी साब नहीं पाई जाती है क्या आप जानते हैं येसी को दिवार की उपर की तरफ क्यों लगा जाता है चलिए मैं आपको इस वीडियो में बताता हूँ वीडियो को पुरा लाश टक देखें अगर आप मेरे चैनल में नहीं होई ती चैनल को सब्सक्राइब करें चलिए शुरू करते हैं नमर वन धर्ती पर मोचुद हर जीब जीवित रहने के लिए किसी ना किसी चीज का सेवन जुरू करता है एनर्जी कम होने पर हर जीब को भूग भी लगती है ऐसे में वे खाने की तलाश करते हैं हाला कि सभी जीब के खाना खाने का तरीका अलग अलग होता है कुछ जानवर कई हपतों तक भूके रहते हैं तो कुछ हर दिन खाना चाहिए लेकिन क्या आप जानते हैं कि दुनिया में एक जीवे ऐसा भी है जो भूक लगने पर अपने ही शरिल को खाने लगता है जे हाँ ये और कोई नहीं बुल की हमारे आस-पास मिलने वाला जीवे जिसका नाम चुवा है दरसल चुवे अपने बुग को बरदाश नहीं कर पाता है जब उसे खाने के लिए कुछ नहीं मिलता तो अंत में वे अपने शरिल को ही खाने लगता है नमर दो दुनिया भर के पी जगा कई तरह के साप पाय जाते हैं लेकिन क्या आप जानते हैं कि एक देश ऐसा भी है जहां एक भी साप नहीं पाया जाता है जी हाँ आज आपको उसी देश के बारे में बताने जा रहे हैं दरसल साप ना पाय जाने के पीछे की बज़ा भी काफी दिल्चस्व है उस देश का नम आइलेंड है आइलेंड में एक भी साप नहीं पाया जाता है वारानिक कथाओ के मुताबिक यह सेट पैटरिक नाम के एक संथ थे सेंट फैटरिक ने इसाई धर्म की रक्षा के लिए यहां के सापों को एक साथ गेल लिया था आइले पैसरी कहाने के मुताबिक आइलेंड में साप हुआ करते थे लेकिन अत्य दिक ठंड की बजह से वह बिलप्त हो गए नमबर तिन क्या कभी आपने इस सवाल पर विचार किया है कि आकर इसी को हमेशन दिवाल के उपर की तरफ क्यों लगा जाता है इसी को दिवार के उपर क तुम эфф9 को द्यान में रखक कर लगा जाता है यार क्ंडिशनर के अंदर से हवा निकलती है जो हमेशन नीचे जयमिन की तरफ चाती है इसी चीज को द्यान में रखकर उसी उपर की तरफ यह सहारे इंस्टल किया जाता है वहीं लिःटर कौने जा नीचे तरफ लगा पर कित तरब जाती है